आप में से जो लोग मुझे जानते हैं उनको पता है कि मैं एक कमर्शियल photographer हूँ, और जो लोग नहीं जानते उनके लिए मैं बता देता हूँ कि पिछले पंद्रह साल से मैं photography कर रहा हूँ। बहुत बड़े-बड़े ब्रांड्स के लिए शूट कर चुका हूँ, बहुत मैगजीन्स के लिए शूट कर चुका हूँ, बहुत डिज़ाइनर्स के लिए शूट कर चुका हूँ। और एक चीज़ है जो मेरी पिक्चर्स में आपको हमेशा नज़र आएगी, वो ये कि मैं चाहे indoor शूट करूँ या आउटडोर शूट करूँ, मैं बिना लाइट्स के शूट नहीं करता। जितना मेरे लिए एक अच्छा कैमरा और एक अच्छा लेंस इंपॉर्टेंट है, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे पास एक अच्छी लाइट का होना। अब जो मैं ब्रांड यूज़ करता हूँ वो है elinchrom, मेरा फेवरेट ब्रांड है, क्योंकि तीन ब्रांड्स हैं जो मैं मानता हूं कि photography lighting के अंदर बेस्ट हैं। Number one Broncolor, number two Profoto और number three Elinchrom. Broncolor बहुत महंगा है, जो प्रोफोटो है उसकी लाइट मेरे को उतनी ज़्यादा समझ में नहीं आती। Elinchrom अफोर्डेबल है मेरे हिसाब से और उसकी क्वालिटी किसी भी तरीके से ब्रॉनकलर से कम नहीं है। और मेरे पास जो ये लाइट रखी हुई है जिसका आज हम रिव्यू करने वाले हैं वो है Elinchrom 5, एक बैटरी ऑपरेटेड 522 वॉट्स की लाइट है। इसके बारे में आज हम बात करेंगे और मैं आपको ये बताऊंगा कि Elinchrom ब्रांड मैं क्यों यूज करता हूं, क्यों मुझे पसंद है और ये जो पर्टिकुलर लाइट है इस लाइट के क्या फीचर्स हैं ये हम यहाँ पर देखने वाले हैं। इस लाइट को रिव्यू करने से पहले मैंने इस लाइट को अच्छे से टेस्ट किया है, मैंने इससे प्रॉपर शूट्स करके देखे हैं और उसके बाद में मैं ये लाइट आपके सामने लेकर आया हूं ताकि आपको बता सकूं कि इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है, इसकी लाइट क्वालिटी कैसी है, इसके फीचर्स कैसे हैं। सो, यहाँ पर अगर सबसे पहले हम बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। जैसे कि Elinchrom की बाकी लाइट्स की बिल्ड क्वालिटी होती है, बहुत स्टर्डी होती है, पॉलीकार्बोनेट से बनी हुई है, कोई चीप प्लास्टिक नहीं है ये। बहुत ही स्टर्डी इसका हैंडल है। यहाँ पर आप अगर हैंडल देखोगे, हैंडल बहुत स्ट्रॉन्ग यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे जो इसका लॉकिंग सिस्टम है वो बहुत अच्छा है। जो पहले की लाइट्स आती थी उसके अंदर पूरी रिंग होती थी, यहाँ पर एक सिंपल सा लॉकिंग सिस्टम दिया, बहुत ईजी और बहुत कन्वीनियंट था ये मेरे को जब मैंने इसको यूज़ किया। और पीछे अगर हम यहाँ पर इसके बटन्स के बारे में बात करें तो बटन्स बहुत ही सिंपल हैं, कोई बहुत ज़्यादा इसमें बटन्स नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं है। अब अगर हम इसके स्टैंड माउंट की बात करें तो ये स्टैंड माउंट भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और इसका जो लीवर है, इसका जो लॉकिंग सिस्टम है, ये भी बहुत हैवी ड्यूटी है। और मैंने इसको बहुत बड़े मॉडिफायर के साथ यूज़ किया था, सो इसका जो लॉकिंग सिस्टम है इतना स्ट्रॉन्ग है कि बड़े से बड़ा मॉडिफायर भी इसके ऊपर लगाने के बाद में ये एक ही जगह पे टिका रहता है। अदरवाइज क्या होता है, लाइट धीरे धीरे नीचे की तरफ आनी शुरू हो जाती है, लेकिन ये नहीं होती, ये एक ही जगह पे रुक जाती है। तो लॉकिंग सिस्टम बहुत अच्छा है। अब यहाँ पर क्योंकि ये बैटरी ऑपरेटेड लाइट है तो इसके अंदर जो बैटरी है ये बैटरी डिटैचेबल है, आप इस बैटरी को अलग कर सकते हो। जब आप बैटरी को डिटैच करते हो तो यहाँ पर आपको इसके अंदर भी चेक करने का ऑप्शन मिलेगा कि बैटरी में कितनी पावर बची हुई है, आप बैटरी की पावर चेक कर सकते हो। सो, इसको आप डिटैच करके चार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ती है, जबकि आप कर सकते हो, क्योंकि ये जो लाइट है ये एक्टिव चार्जिंग के साथ आती है। एक्टिव चार्जिंग का मतलब ये है कि आप चलते हुए शूट के अंदर भी आप इस लाइट को चार्ज कर सकते हो, इसकी बैटरी को चार्ज कर सकते हो।
आपको शूट रोकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप कोई भी यूएसबी चार्जर यूज कर सकते हो इसको चार्ज करने के लिए, हालांकि इसके साथ एक यूएसबी चार्जर आता ही है। अब मैंने जब इसको यूज किया तो बहुत लंबे शूट में इसको मैंने यूज किया था और मुझे इसको चार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ी थी, क्योंकि फुल पावर के साथ में ये साढ़े चार सौ शॉट्स आपको दे सकती है। और फुल पावर के ऊपर मैंने इसको यूज नहीं किया, मैंने इसको लगभग हाफ पावर के ऊपर मैं यूज कर रहा था, तो मुझे काउंट तो नहीं पता, लेकिन मुझे ये पता है कि मेरे को इसको चार्ज करने की जरूरत नहीं पड़ी थी। पर मेरी एक कंप्लेंट जरूर है यहाँ पर कि जो यूएसबी चार्जर इसके साथ में आता है उसकी लंबाई इतनी ज़्यादा नहीं है, उसकी वायर इतनी लंबी नहीं है कि आपने इसको अगर कहीं ऊपर हाइट पे लगा रखा है इस लाइट को तो आप इसके चार्जर से उसको चार्ज कर सको। आपको एक एक्सटेंशन बोर्ड को स्टैंड के ऊपर बांधना पड़ेगा, तब आप इसको चार्ज कर सकते हो। तो Elinchrom ये कर सकता था कि एक लंबी केबल का चार्जर दे सकता था। तो सिर्फ एक ये ड्रॉबैक मेरे को यहाँ पे नजर आया, तो मुझे लगा ये भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। अब हम बात करते हैं लाइट क्वालिटी के बारे में, क्योंकि लाइट क्वालिटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो अच्छी क्वालिटी की लाइट को समझने के लिए हमारे को यहाँ पे समझना पड़ेगा दो चीज़ों को। पहला flash ड्यूरेशन और दूसरा कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी ऑफ पावर मतलब कि पूरे शूट के अंदर एक जैसी पावर आपको मिले, कम ज़्यादा ना हो। और consistency of white balance, white balance भी अप डाउन नहीं होना चाहिए। 200-300 केल्विन का अप डाउन चलता है, वो लगभग हर लाइट के अंदर आता है। सिर्फ मैंने ब्राउन कलर की लाइट्स के अंदर देखा है कि उसके अंदर कांस्टेंट कंटिन्यूअसली एक ही वाइट बैलेंस उसके अंदर रहता है और वाइट बैलेंस को आप उसमें डायल कर सकते हो, इसलिए वो लाइट्स बहुत ज़्यादा महंगी है। लेकिन अगर हम नॉर्मल स्टूडियो स्ट्रोब्स की बात करते हैं तो उसमें जो बेस्ट कंसिस्टेंसी है वो आपको Elinchrom की लाइट से मिलती है। Elinchrom की लाइट्स की पावर अप डाउन नहीं होती। आपने जहां पर उसको रख दिया और आपने एक बार मेजर कर लिया तो उस शूट के अंदर उस टाइम पर उस सेटिंग के ऊपर Elinchrom की लाइट्स की पावर चेंज नहीं होगी। हर शॉट एक ही जैसे एक्सपोजर के साथ आपको मिलेगा। आपने एक जगह पे इसको सेट कर दिया और वाइट बैलेंस आपने अपना एक्यूरेटली सेट किया अपने कैमरा के अंदर, सो वो वाइट बैलेंस भी चेंज नहीं होगा। सो ये सिर्फ आपको Elinchrom के अंदर मिलेगा। इसके अलावा मैंने जितनी भी लाइट्स टेस्ट करी हैं, स्पेशली जो चाइनीज लाइट्स हैं उनको जब मैंने टेस्ट किया, उसके अंदर पावर चेंज होती रहती है, उसके अंदर वाइट बैलेंस चेंज होता रहता है और साथ ही साथ कलर कास्ट आती है, जो कि यहाँ पर जब आप इस Elinchrom की लाइट को यूज करोगे तो इसके अंदर कोई कलर कास्ट नहीं आएगी। तो हमने एक चीज़ क्लियर कर ली कि जो कंसिस्टेंसी है, चाहे वो पावर की हो चाहे वो वाइट बैलेंस की हो, वो आपको इस लाइट के अंदर बेस्ट मिलने वाली है। अब दूसरी चीज़ जो मैंने आपको बोली थी वो बोली थी flash ड्यूरेशन।
हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों ने flash ड्यूरेशन शायद पहली बार सुना हो, लेकिन flash ड्यूरेशन वो चीज़ होती है किसी भी लाइट के अंदर जिससे कि एक्शन को फ्रीज किया जाता है। आप जो स्पीड लाइट यूज करते हैं, जो ऑन कैमरा flash होती है, उसकी flash ड्यूरेशन होती है वन बाई ट्वेंटी थाउजेंड। उसके अंदर कैपेसिटी होती है एक्शन को फ्रीज करने की। पर ये जो flash ड्यूरेशन है, जो अच्छी लाइट्स होंगी उसी के अंदर ही इतनी शॉर्ट flash ड्यूरेशन मिलती है। अब वन बाई ट्वेंटी थाउजेंड का मतलब है एक सेकंड के बीस हजारवें हिस्से के अंदर लाइट का एक्सपोजर देना। सो, ये नंबर बड़ा है लेकिन flash ड्यूरेशन बहुत ही शॉर्ट है। जितनी शॉर्ट होगी flash ड्यूरेशन उतनी ही क्रिस्प आपको इमेज मिलेगी, उतना ही आप अच्छे से एक्शन को फ्रीज कर पाएंगे। अब यहाँ पे जो ये लाइट है Elinchrom 5, इसकी जो पावर आउटपुट है वो है 522 वॉट. आप सोच के देखो कितनी पावरफुल ये लाइट है। और इसकी जो flash ड्यूरेशन है वो आपको मिनिमम पावर के ऊपर मिलती है one by eight thousand plus. So minimum power के ऊपर आप इससे एक्शन को फ्रीज कर सकते हो। आपको मिड रेंज के अंदर इसकी flash ड्यूरेशन मिलती है लगभग वन बाय फोर थाउजेंड के आसपास और फुल पावर में आपको मिलती है वन बाय टू फिफ्टी। मेरे हिसाब से ये कम है। मेरे हिसाब से कम से कम आपको वन बाय टू थाउजेंड से ऊपर की flash ड्यूरेशन आपके पास होनी चाहिए। पर अगर आपको पावर आउटपुट ज़्यादा चाहिए तो कहीं ना कहीं आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। सो यहाँ पर इस लाइट के अंदर आपको वन बाय टू फिफ्टी से लेकर के वन बाय एट थाउजेंड प्लस तक आपको flash ड्यूरेशन मिलती है। तो ये जो चीज़ें मैंने अभी आपको यहाँ पे बताई हैं, इन चीज़ों से किसी भी लाइट की क्वालिटी डिसाइड होती है। अब हम मूव करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर, इसकी वारंटी, इसकी सर्विस और इसका प्राइस। सो ये लाइट आती है 80 से 90,000 के बीच में। घबराने की जरूरत नहीं है, वीडियो को स्टॉप मत करो, अभी देखते रहो, क्योंकि जो चीजें मैं आपको बताऊंगा ना उससे आपको ये प्राइस कम लगेगा, आपको वैल्यू फॉर मनी लगेगी ये लाइट। सो 80 टू 90,000 की जो ये लाइट है, इस लाइट के साथ 2 साल की वारंटी आती है। क्लियर? सबसे बड़ी बात यह है कि जो इसकी सर्विस है वो इजीली अवेलेबल है। वजह क्योंकि ये लाइट इंडिया के अंदर ही असेंबल होती है। तो ये कोई लाइट ऐसी नहीं है जो बाहर से इंपोर्ट होकर के आ रही है कि आपको उसके पार्ट्स नहीं मिलेंगे, आप उसको रिपेयर नहीं करा सकते, आपने एक साल यूज़ किया, 2 साल यूज़ किया और लाइट को फेंक दो। नहीं, ये लाइट सालों साल चलेगी आपके पास। तो जो लाइटें मैंने 2011 में खरीदी थी वो लाइटें मेरे पास आज भी बिल्कुल सही सलामत चल रही हैं। उनके अंदर बीच में छोटी मोटी प्रॉब्लम आती है, उसको मैंने भेज दिया था, कंपनी से सर्विस होकर के आ गई। इनफैक्ट मेरी 2 लाइटें शूट के दौरान नीचे गिर गई और टूट गई, वो भी मेरे पास प्रॉपरली रिपेयर होकर के आ गई। सो इसका मतलब ये कि अगर आज मैंने 80,000 रुपीज़ इन्वेस्ट किया और मैं इस लाइट को यूज करता हूं तेरह चौदह साल, तो आप कैलकुलेट कर लो कि ये लाइट आपको कितनी वैल्यू फॉर मनी पड़ रही है। अब अगर आप इससे हाफ प्राइस के अंदर कोई चाइनीज ब्रांड उठा के लेकर के आ जाते हो, पहली चीज आपको उसमें कास्टिंग मिलेगी, दूसरी चीज आपको उसके अंदर सर्विस नहीं मिलेगी, और तीसरी चीज उस लाइट की लाइफ नहीं है, आपको कोई भरोसा नहीं है कि वो लाइट आपके पास एक साल चले या आपके पास पांच साल चले। यहां पर हमें यह पता है कि अगर ये लाइट टूट भी गई ना, गिर भी गई, तब भी कंपनी हमारे को इसको रिपेयर करके दे देगी। तो इसलिए मैंने आपसे कहा कि जो अभी आपको महंगा लग रहा है ना प्राइस, वो आपको जस्टिफाइबल लगेगा, वो आपको सही लगेगा। सो, अब यहाँ पर मैं आपको डिटेल में इसके फीचर्स, इसके फंक्शनैलिटी दिखाने वाला हूँ। सो, अब एक एक करके इसके सारे फीचर्स हम यहाँ पे देखेंगे। और अभी तक मैंने यहाँ पर इसका कवर हटा करके आपको नहीं दिखाया था। इसका यहाँ से जब हम कवर हटाएंगे तो उसके बाद आपको दिखाई देता है इसके अंदर ये ग्लास डोम, और ग्लास डोम के अंदर है flash ट्यूब, और उसके अंदर जो मॉडलिंग लैंप है वो इसके अंदर एलईडी लैंप है। सो ये बाई कलर है, 26 वॉट का इसका आउटपुट है, 91 से 94 के बीच का इसका सीआरआई है। आप इसको 2700 से 6500 केल्विन के बीच में इसको एडजस्ट कर सकते हो। अब एलईडी के बाद में अगर हम इसकी flash की बात करें तो ये लाइट एचएसएस है और साथ ही साथ ये ttl भी है। मतलब ये कि अगर आप इस लाइट को स्काईपोर्ट प्रो ट्रिगर के साथ में यूज करेंगे तो आप अपने कैमरा की एक सिंक स्पीड से ऊपर जा करके इस लाइट को सिंक कर सकते हो, यानी कि आप इस लाइट को अपने कैमरा पे वन बाई एट थाउजेंड की शटर स्पीड के ऊपर भी यूज कर सकते हो। अब अगर ttl की हम बात करें तो ttl का मतलब होता है थ्रू द लेंस, मतलब ये कि आपका कैमरा डिसाइड कर सकता है, या यूं कहें कि आपका कैमरा इस लाइट की पावर को कंट्रोल कर सकता है। सो अगर ttl में आप किसी भी लाइट को यूज करते हैं तो आपका कैमरा ऑटोमेटिकली उस लाइट को एडजस्ट करता है और जितनी पावर की उसको जरूरत होती है उस हिसाब से लाइट को सेट कर देता है। सो आपके लिए बहुत आसानी हो जाएगी अगर आप ttl में यूज करते हैं तो, और अगर आप हाई स्पीड सिंक करना चाहते हैं तो भी ये लाइट आपके लिए बहुत काम की है। अब इसका अगर हम बैक पैनल देखेंगे तो यहाँ पर बैक पैनल में क्या क्या दिखाई देता है मैं आपको वो दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर हम इसका ये पावर ऑन कर लेते हैं। यहाँ पर आपको दिखाई देगी एक स्क्रीन, डिजिटल स्क्रीन है, टच स्क्रीन ये नहीं है, पर यहाँ पे बहुत सारे फंक्शंस बहुत क्लियरली विजिबल हैं। और यहाँ पर ये जो बटन है इसका, ये मेन्यू के अंदर जाने का बटन है, और यहाँ पर ये लेफ्ट और राइट ये कीज दी हुई हैं। सो यहाँ से एग्जिट है, और इसी तरीके से ये पावर कम ज़्यादा करने का यहाँ पर आपको ये नॉब दी हुई है। ये गियर्ड नॉब है, मतलब ये बहुत फ्री फ्लो नहीं जा रहा है, इसमें अटकता है ताकि आप एक एक करके आप पॉइंट वाइज आप इस लाइट को कंट्रोल कर सको। सो, यहाँ पर अब कुछ चीजें जो आपको यहाँ पे दिखाई देंगी वो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पर ये जो पावर दिखा रहा है 3.8 की पावर, उसके नीचे यहाँ पर आपको दिखाई देगा इसकी flash ड्यूरेशन। तो 3.8 की पावर के ऊपर यह है one by two thousand two hundred ninety second, so जो कि एक बहुत अच्छी flash ड्यूरेशन है। और अगर मैं इसको बिल्कुल कम कर देता हूं सो मिनिमम पावर के ऊपर यहां पर ये दे रहा है one by 8080 सो 8000 की जो flash ड्यूरेशन है वो बहुत सही है। और फुल पावर के ऊपर अगर हम यहाँ पे जाते हैं सो फुल पावर के ऊपर ये देता है वन बाय टू फिफ्टी। सो अगर आपको पावर ज़्यादा चाहिए तो वहां पर आपको flash ड्यूरेशन के साथ में कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। सो 522 वॉट की लाइट को अगर थोड़ा सा कम करके हम यूज करेंगे तो मैं देखता हूं कि कहां पर मेरे को सही से flash ड्यूरेशन मिल जाती है। सो मेरे हिसाब से 5.0 के ऊपर मिल जाती है one by eleven hundred forty per second की flash ड्यूरेशन, जो कि एक बहुत अच्छी flash ड्यूरेशन है। और अगर मैं इसको मिडवे में ले आता हूं, मैं इसको ले आता हूं यहां पर तकरीबन 3.0, 3.2 के ऊपर ले जाते हैं। सो 3.2 के ऊपर मेरे को यहां पर मिल रहा है one by three thousand one hundred thirty five. So one by three thousand की जो flash ड्यूरेशन है वो बहुत ही अमेजिंग flash ड्यूरेशन है, आपको बहुत क्रिस्प यहाँ पर इमेजेस मिलने वाली हैं। अब जो ये जो बटन है ये बेसिकली मॉडलिंग लैंप को ऑन ऑफ करने के लिए है। यहाँ पर जो ये बटन है इस बटन से आप वन स्टॉप डायरेक्टली कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप देख रहे हो 4.2 से 3.2, 2.2 और यहाँ से एक स्टॉप बढ़ रहा है। तो एक फुल स्टॉप अगर आपको लाइट को बढ़ाना है तो आप इन दोनों बटन को यूज कर सकते हैं, पर आपको बहुत प्रिसीजन के साथ अगर आपको एडजस्टमेंट करनी है तो आप इस नॉब को घुमा करके कर सकते हैं। और यहाँ पर जो बटन है या फेवरेट का बटन है, तो इसमें जो भी आपने ऑप्शन लगा रखा होगा उसको आप फटाफट से एक्सेस कर सकते हैं। अब एक चीज़ यहाँ पे बताना ज़रूरी है वो ये कि ये जो आप लाइट देख रहे हैं, जो ग्लो देख रहे हैं यहाँ पे elinchrom के लोगों के ऊपर, ये सिर्फ शो नहीं है बल्कि ये आपको बताता है कि इस वक्त आपकी लाइट किस ग्रुप के अंदर है। सो मैं जैसे जैसे लाइट का ग्रुप चेंज करूंगा आपको ये लोगों का कलर चेंज होता हुआ दिखाई देगा। सो यहाँ पर भी है, एक बार हम मॉडलिंग लैंप को ऑफ कर देते हैं। ओके, मॉडलिंग लैंप ऑफ कर दिया तो अब आपको शायद क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। सो, अब मैं यहाँ पर इसके मेन्यू में जाऊंगा, मेन्यू में जाके मैं इसका ग्रुप चेंज कर रहा हूँ। सो, यहाँ पर ये मैंने ग्रुप टू कर दिया तो यहाँ ऑरेंज हो गया, ग्रुप थ्री के अंदर ये रेड हो गया, ग्रुप फोर के अंदर ये वापस ग्रीन हो जाता है। तो इस तरीके से आपकी लाइट किस ग्रुप में चल रही है ये आपको पता चल जाएगा। सो अब एक बार इसके मेन्यू में अंदर जाकर के देख लेते हैं कि क्या-क्या यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है। तो सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा है रेडियो। सो रेडियो के अंदर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखता है मोड, और मोड के अंदर आपके पास में नॉर्मल और स्पीड का ऑप्शन है। ग्रुप आपको मैंने अभी करके दिखाया था, यहाँ पर आप ग्रुप चेंज कर सकते हैं, फ्रीक्वेंसी आप चेंज कर सकते हैं। सो बेसिकली जो रेडियो में आपको ये चीज़ें मिलती हैं ये आपके ट्रिगर को इस लाइट से सिंक करने में हेल्प मिलती हैं। अब यहाँ पे जो ब्लूटूथ ब्रिज दिया हुआ है ये बहुत काम का है, क्योंकि इस लाइट को आप अपने आईपैड से, आप अपने आईफोन से, किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन के साथ में कनेक्ट कर सकते हो और उससे कंट्रोल कर सकते हो। और वायरलेस और वायरलेसली आप इस लाइट को अपडेट भी कर सकते हो, वाईफाई के साथ आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। तो अब एक बार हम पीछे आ जाते हैं और नेक्स्ट हमारे को ऑप्शन मिलता है flash, और flash में आपके पास में ऑप्शन है flash मोड। तो flash मोड में जब आप जाएंगे आपको ऑप्शन मिलता है एक्शन का और स्टैंडर्ड का।
सो, इसको हम बैक करते हैं। उसके बाद नीचे जब आप आएंगे रिसाइकलिंग टाइम के अंदर, तो रिसाइकलिंग टाइम को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। इको के अंदर थोड़ा सा स्लोली रिसाइकल होगी और फास्ट अगर कर देंगे तो ये लाइट बहुत फास्ट रिसाइकल होगी। सो एक बार इसको हम करके देखते हैं, यहाँ से सेलेक्ट, एग्जिट एंड तो एक सेकंड के अंदर मेरे ख्याल से रिसाइकल हो रही है, जबकि मैं 5.1 की पावर के ऊपर हूँ। सो एक मिनट, अगर मैं इसको 3.0 पे ले आता हूँ और अब फायर करते हैं, सो आप देख रहे हैं बहुत कम इसका रिसाइकलिंग टाइम है। तो बेसिकली फैशन अगर आप शूट करते हैं तो ये आपके बहुत काम का है, बहुत फास्ट यहाँ पर आप शॉट्स ले सकते हैं। सो, अगला है हमारे पास में flash बिफोर, और ये डिफ़ॉल्ट नो के ऊपर होता है, मतलब ये कि जब तक आपकी लाइट पूरी तरीके से रिसाइकल नहीं हो जाएगी, पूरी पावर को डंप नहीं कर देगी, तब तक ये फायर नहीं कर सकती। लेकिन अगर आपने यहाँ पर इसको येस कर दिया तो अब इसका मतलब ये है कि लाइट को पूरा रिसाइकल, पूरी अपनी पावर को डंप करने की ज़रूरत नहीं है, वो पहले भी फायर कर सकती है, तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद में नीचे जो मेरे पास में ऑप्शन है ये है स्केल, ये स्केल है Elinchrom का स्केल, या यहाँ पर वन बाई टेन या वॉट सेकेंड। सो ये सारे ऑप्शंस आपके पास में है, तो एक बार वॉट सेकंड पे लगा देते हैं और लगा करके मेन्यू से हम बाहर आते हैं और देखते हैं कि अब क्या यहाँ पर आता है। सो अभी यहाँ पर अगर मैं जाऊँगा, सो ये 7.1 वॉट पर सेकंड की लाइट आउटपुट आपको मिलेगी मिनिमम, और अगर मैं फुल के ऊपर जाता हूँ तो फुल आपको मिल रही है 522 वॉट पर सेकंड। सो इस तरीके से अगर आप यूज टू हो, अगर आप वॉटेज देखना चाहते हो तो यहाँ से आप इस तरीके से चेंज कर सकते हो। सो अब एक बार वापस जाते हैं, वापस आकर के और हम flash से अब हम बाहर आ जाते हैं और उसके बाद फोटो सेल है, फोटो सेल आप ऑन या ऑफ कर सकते हो। सो एक्स्ट्राज में बहुत सारी चीज़ें हैं, ये मैं यहाँ करने जाऊंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो ये आपको खुद ही चेक करनी पड़ेंगी। और इन्फो के अंदर आपको जो नाम है इस लाइट का वो आपको यहाँ पे दिख रहा है, आप चेंज कर सकते हो। फर्मवेयर का वर्जन कौन सा है, स्काईपोर्ट आईडी कौन सा है, लाइफ टाइम कितनी है, तो 28 मिनट 45 सेकंड ये लाइट अभी तक चल चुकी है। पावर ऑन काउंट 66 आ रहा है, flash काउंट अभी तक ये लाइट चौदह सौ बासठ फ्लैशेस फायर कर चुकी है। सो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती हैं। सो आज के इस वीडियो को हम यहीं पर ही एंड करते हैं। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको लाइक ज़रूर करना, and thank you for watching this video.